नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel dk_institute। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में। ये फाइव क्वेश्चन सीरीज़ है, पार्ट फोर्टी फोर। इससे पहले फोर्टी थ्री पार्ट बन चुके हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपने सारे पार्ट्स देखे होंगे। तो देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। बोल रहा है a shopkeeper sells his goods at seven percent profit, had he sold it rupees four two four eight more then he would gain thirteen percent profit, find initial cost price. तो दोस्तों सपोज कॉस्ट प्राइस हंड्रेड मान लेते हैं। अगर सौ था तो उसने एक सौ सात का सामान बेच दिया सेवन परसेंट प्रॉफिट पर, ठीक है। अगर वो बोल रहा है he had sold it four two four eight rupees more, तो उसको कितना गेन मिलता है, कितना प्रॉफिट मिलता है उसको, थर्टीन परसेंट का, मतलब कि एक सौ तेरह रुपये का सामान बेचता है अगर, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है कितना डिफरेंस आया, डिफरेंस सिक्स का आया ना, बट ये सिक्स का डिफरेंस कितना दे रखा है हमें, वो दे रखा है हमें फोर टू फोर एट के बराबर। बात समझ में आ रही है? बोल रहा है ना साफ साफ कि अगर वो बेचता है सेवन परसेंट प्रॉफिट पर, ठीक है, और अगर वो बेचे तेरह परसेंट प्रॉफिट पर, तो इनमें जो डिफरेंस है वो कितना है, फोर टू फोर एट का, ठीक है। वही मैंने यहाँ पे लिखा, अगर सी पी हंड्रेड है और अगर उसको प्रॉफिट सेवन परसेंट का हो रहा है, मतलब कि वो सामान बेच रहा है एक सौ सात का, और उसको अगर प्रॉफिट होने लगे थर्टीन परसेंट का, तो सामान बेचेगा वो कितने का, वन हंड्रेड थर्टीन का। तो कितना डिफरेंस है इनके बीच में, छः का। ये डिफरेंस जो छः का है वो दिया है फोर टू फोर एट के बराबर। इसका मतलब कि एक कितना होगा, एक यूनिट कितना होगा, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू और सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, ठीक है, सात सौ आठ के बराबर होगा। तो सी पी कितना आ जाएगा हमारा, hundred multiply by seven zero eight, तो seven zero eight zero zero ये हमारा सी पी आ जाएगा। बात समझ में आई? चलिए आगे बढ़ते हैं। A man sells his goods at ten percent profit, had he purchased it for twenty percent less and sold it for twenty rupees more than he would gain forty percent. Find C P. बोल रहा है कि सपोज उसका सी पी हंड्रेड था, उसको प्रॉफिट हुआ टेन परसेंट का, मतलब कि उसने एक सौ दस का सामान बेच दिया। अब बोल रहा है कि अगर वो बीस परसेंट लेस पे सामान परचेस करे, मतलब कि बीस परसेंट लेस सौ का क्या हो जाएगा, अस्सी रुपये में सामान परचेस करे और उसको प्रॉफिट हो चालीस परसेंट का, तो अस्सी का चालीस कितना होगा, आठ चौक बत्तीस, तो बत्तीस इसमें ऐड करेंगे हम तो कितना आएगा, एक सौ बारह। मतलब कि एक सौ बारह का सामान बेचता है अगर, ठीक है, कब बेचेगा, जब उसको फोर्टी परसेंट प्रॉफिट होगा, ठीक है। यहाँ कितना डिफरेंस आया, दो का। ये दो का डिफरेंस किसके इक्विवेलेंट होगा भाई, बीस के, ठीक है। बोल रहा है ना यहाँ पर, had he purchase it for twenty percent less, twenty percent less से परचेज किया और वो बीस रुपये मोर पर बेचे, sold it for twenty rupees more then he would gain forty percent. Forty percent gain कब होगा? जब वो बीस रुपये मोर पे गेन करेगा। तो यहाँ पर जो है हमारे अकॉर्डिंग दो आ रहा है, क्वेश्चन में दे रखा है ट्वेंटी, तो मतलब two is equal to twenty, तो one is equal to ten, तो सी पी कितना हो जाएगा? सी पी मैंने हंड्रेड माना तो हमारा क्या डिफरेंस आया था? टू आया था, तो टेन में कितना आ जाएगा? हंड्रेड इंटू टेन, इसका मतलब हो गया वन थाउजेंड आपका आंसर। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। A man sells his good at twenty percent profit. Had he purchased it for six hundred less and sold it for four hundred less, then he would gain ten percent more profit. Find the initial cost price. तो दोस्तों अगर मैं इसको करता हूँ सौ मान के तो देखते हैं क्या होगा। अगर मैं कॉस्ट प्राइस को हंड्रेड मान लेता हूँ, बोल रहा है कि a man sells his good at twenty percent profit, तो C P hundred plus P कितना हो जाएगा? एक सौ बीस हो जाएगा। ठीक है, अब बोल रहा है had he purchase it for six hundred less. अब यहाँ पर आपको परसेंट में नहीं दिया हुआ, यहाँ पर रुपीज़ में दे दिया चीज़ें, तो हमें भी यहाँ पर क्या होगा, इसको वेरिएबल फॉर्म में मानना पड़ेगा सी पी और एस पी को। तो सी पी और एस पी कितना आ रहा है रेशियो यहाँ से, भाई अगर देखें हम तो जय ये कट जाएगा टू फाइव ज़ा टेन और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, मतलब कि सी पी आपका फाइव एक्स है और एस पी आपका है कितना सिक्स एक्स। ठीक है, अब वो बोल रहा है सी पी अगर छः सौ रुपये कम हो जाए, ठीक है, और एस पी जो है वो चार सौ कम हो जाए, रुपीज़ में दे रखा है चीज़ें, ठीक है, इसलिए हमें वेरिएबल मानना पड़ा। अगर सब चीज़ परसेंट में दी होती तो वेरिएबल मानने की नीड नहीं पड़ती, या सब चीज़ फ्रैक्शन में दी होती तो भी नहीं माननी मानना पड़ता वेरिएबल। वेरिएबल मानना पड़ा क्योंकि कुछ चीज़ दे रखी है परसेंटेज में, कुछ चीज़ दे रखी है आपको नंबर्स में, एक्चुअल वैल्यूज़ में, ठीक है ना, इसलिए यहाँ पर हमें वेरिएबल मानना पड़ा है। तो five x minus six hundred purchase it six hundred less and sold it four hundred less, मतलब कि सिक्स एक्स माइनस का फोर हंड्रेड। यहाँ पर फाइव इज़ सी पी और सिक्स इज़ एस पी, है सी पी एस पी के बीच में रेशियो दे रखा है five ratio six. He would gain ten percent more, तो पहले कितना प्रॉफिट था बीस परसेंट, अब दस परसेंट मोर प्रॉफिट हो गया। इसका मतलब रेशियो क्या हो जाएगा, अगर सपोज पहले सी पी हंड्रेड था तो अब कितना हो जाएगा एस पी वन थर्टी, ठीक है, क्योंकि तीस परसेंट का प्रॉफिट है। कितना रेशियो है सी पी और एस पी में, टेन बाय थर्टीन, तो टेन बाय थर्टीन, ठीक है, इसको करेंगे सॉल्व तो आपका आंसर आराम से आ जाएगा। ये कैसा आया समझ में आ गया आपको, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। यहाँ पर वेरिएबल मानने पड़ेंगे मुझे क्योंकि आपको जो वैल्यूज़ दे रखी हैं, कितना कम हुआ कितना ज़्यादा में बेचा, ये सब चीज़ें दे रखी हैं एक्चुअल रुपीज़ में, इसलिए वेरिएबल मान के कम काम करना पड़ेगा हमें, ठीक है। ये टेन बाय थर्टीन के बराबर कैसे हो वो भी समझ में आया होगा। भाई अगर सी पी हंड्रेड माना है मैंने पहले और प्रॉफिट कितना हो गया है, पहले बीस परसेंट प्रॉफिट था, टेन परसेंट ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है, मतलब कि प्रॉफिट हो गया वन थर्टी। ठीक, तो यहाँ पे सी पी है, ये एस पी एस के बीच में कितना रेशियो हो गया अब टेन बाई थर्टीन का, तो वो ये मैंने यहाँ पुट कर दिया। इसको करना है सॉल्व, आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लीजिए तो आपका आंसर आराम से आ जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A man purchase some pencils at the rate of six pencils for rupees five, मतलब कि एक पेंसिल होगी पाँच बटे छः की, and sell all the pencils at five articles for rupees six, तो मतलब कि बेच रहा है छः बटे पाँच में, तो कितना उसको प्रॉफिट और लॉस होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो पच्चीस तो हो गया सी पी और छत्तीस हो गया एस पी। बात समझ में आ रही है, ये सी पी है आपका, ये एस पी है, तो कितना प्रॉफिट हो रहा है भाई, ग्यारह का। कितना सी पी है, पच्चीस मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, पच्चीस चौका सौ, मतलब कि फोर्टी फोर परसेंट का उसको प्रॉफिट होगा इस ट्रांजैक्शन में। बात समझ में आई, चलिए आगे बढ़ते हैं। A man purchase some oranges at one orange for rupee two, मतलब कि एक ऑरेंज की कॉस्ट कितनी है, दो रुपये है। And same number of oranges, मतलब कि एक ही ऑरेंज दोबारा खरीदा उसने, at two orange for rupee one, मतलब कि जो कॉस्ट है उसकी वो वन बाय टू हो गई। ठीक है, कह रहा है ना दो ऑरेंज एक रुपये के आते हैं तो एक कितने का आएगा, वन बाय टू का आएगा। इसका मतलब कि जो दो ऑरेंज हैं उनका जो सी पी दे रखा है मुझे two plus one by two, मतलब कि three by sorry five by two दे दिया सी पी। ठीक है, two plus one by two is five by two. बात समझ में आ रही है। अब वो बोल रहा है he sells all of them at four orange for rupee three three. कितने ऑरेंज हमारे पास, दो ऑरेंज है ना, तो दो ऑरेंज को बेचा उसने किस प्राइस पर, तीन बटे चार प्राइस पर। ठीक है, बोला है four orange for rupee three, इस रेट पर उसने बेचा, तो एक कितने का बिकेगा, थ्री बाई फोर, फोर पर, तो दो बिकेंगे टू मल्टीप्लाई थ्री बाई फोर, तो टू टू ज़ा फोर, मतलब कि थ्री बाई टू उसका आ गया एस पी। तो ज़रा आप देखिए ये सी पी है, ये एस पी है, सी पी और एस पी में रेशियो कितना है, फाइव बाई थ्री का, तो लॉस हो रहा है प्रॉफिट हो रहा है, ऑब्वियसली बात है लॉस हो रहा है। कितना लॉस हो रहा है, दो का लॉस हो रहा है, two by five multiply by hundred. ठीक है, तो पाँच दूनी दस, मतलब कि फोर्टी परसेंट का यहाँ पर इसको सीधा सीधा लॉस हो रहा है। बात समझ में आई है कैसे क्वेश्चन सॉल्व हुआ ये वाला। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं आपको वो समझ में आए होंगे, अच्छे लगे होंगे। ये क्वेश्चंस मैंने लिए हैं राकेश यादव सर की बुक है क्लास नोट्स की, उससे उस बुक में क्वेश्चंस बहुत अच्छे दिए होते हैं। जिस अगर आपको आपने बेसिक अपना कंप्लीट कर लिया है और आपको प्रैक्टिस करनी है अच्छे क्वेश्चंस की, तो आप वो बुक परचेस कर सकते हैं, अच्छी बुक है। और आपको कुछ प्रॉब्लम आए उस बुक में सॉल्व करने में तो मेरी वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है, तो अगर वीडियो अच्छी लगी please like this video, share this video and subscribe my channel. Thank you, have a very nice day.